आकाश्माणी भोपाल से प्रस्तुत है 1971 में पाकिस्तान पर भारत के आतिहासिक विजय की पचास्वी वर्षकाट के उपलक्ष में एक विशेश कारिक्रम 1971 स्वन्निम विजय वर्ष विश्य रजनीती के इतिहास में 16 दिसंबर एक यादगार दिन है विजय दिवस 16 दिसंबर को 1971 के युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की जीत के लिए मनाया जाता है जिसके बाद पूर्वी पाकिस्तान आजाद हो गया जो आज बांगलादेश के नाम से जाना जाता है इस युद्ध ने दक्षुन एशिया के जमीनी राजनीती को बदल दिया और युद्ध समाप्ति के बाद 93,000 पाकिस्तानी स्यानिकों ने आत्म समर्पन कर दिया था इस युद्ध ने पाकिस्तान के असली चेहरे को दुनिया के सामने ला दिया 1971 का युद्ध पश्यमी पाकिस्तान की दवनकारी नीतियों का नतीजा था जब पूर्वी पाकिस्तान की जन भावनाओं को सैनिक ताकत से कुचलनी का आदेश दे दिया गया था जिसके कारण भारत में 10 मिलियन से अधिक शरणार्थियों का पलायन हुआ शरणार्थी इतने परिशान हुए जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती भारत ने सैनिक शक्ति का उपियोग सिर्फ तभी किया जब किसी भी परिसिती को हल करने के लिए सभी राजनातिक और राजनेक प्रयास विफल हो गए थे 2020 बांगलादेश के इतिहास में एक विशी स्थान रखता है क्योंकि बांगलादेश के राष्ट पिता बंक बंधु शेक मुझीबुर रहमान का ये जन्म शताब्दी वर्ष भी है 3 दिसमबर 1971 को पाकिस्तान ने भारती वायू ठिकानों पर बिना किसी कारण के हवाई हमले किये उसके बाद पाकिस्तानी सीना ने दिसमबर 1970 में देश में चुनाओ कराने का निने लिया 1970 में पाकिस्तान की सीना ने सत्ता से हटने का फैसला किया और चुनाओं की खोशना की इसके नेता शेक मुजीवुर रह्मान के नित्रत्तवाली आवामी लीग ने पूर्वी पाकिस्तान में चुनाओं को गती दी लेकिन मिलिटरी जुन्टा उन्हें सत्ता हस्तांत्रित करने के लिए तयार नहीं थी 1971 की शुरुवात में धाका के रवन रसकूर्स में शेक मुजीवुर रह्मान ने अपने एक एतिहासिक संबोधन में एक नया देश एक संप्रभु राज्य एक ऐसी जगह देने का वादा किया जहां बंगला आबादी में किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा मुक्ति वाहिनी या मुक्ति पॉस का देश एक संप्रभु बंगला राष्ट की सपनी को साकार करने के लिए शेक मुजीवुर रह्मान की सपनी को साकार करना था पूर्वी पाकिस्तान में लेटनेन जर्नल टिका खान जिन्होंने ऑपरेशन सरचलाइट की अगवाई की थी उनकी नित्रत में पश्यमी पाकिस्तान वेविद्रोह और आतंग की लप्टे पहुँची इस कुरूर हमले को मुक्ती फॉस ने बंग बंदु के आवान के बाद देश के बड़े इलाकों को आम आबादी के समर्थन में जलशेत्र में नियंत्रत किया और मौनसून आने तक सितंबर 1971 में सेना ने अपने आपको पुनरगठित कर लिया था सुतंजिता सिनानियों ने सीमा पार कर भारत में शरण ली ये वो समय था जब सीमा सुरक्षा बल और पाकिस्तानी सेना के बेज जड़ पे शुरू हुई थी इस सितियां ऐसी बनने लगें कि दोनों देशों के बेज युद्ध का आगास होने लगा था लेटनेन जर्नल जगजीत सिंगरोरा जो उन्नी स्वेकरतर में पूर्वी पाकिस्तान में उपरेशन के प्रभारी थे इन पलू को याद करते वे उन्होंने कहा कि इस सिसी बेखाए जाए दोने स्वेकरतर में थे सुरल के 2जी लगें आगास होने । पूर्वी शेत्र में सिलहत में लड़ाई लड़ी कैई। 3 दिसंबर को भालत की ततकालीन प्रधान मंत्री इंदरा कांधी ने आधी रात को राश को संपुधित किया। उसी रात भारती वाई सेना ने जवाबी हमला किया। सेना की ये उजना बनाने वालों में से एक भारती वाई सेना की एर मार्शल एचसी देवान भी रहे। ततकालीन सोवियत संग भारत के साथ मजबूती के साथ खड़ा रहा और संट राश्ट सुरक्षा परिशत में भी युद्ध विराम के प्रस्ताओं को वीटो किया गया। दूसरी ओर भारती सेना पूर्वी पाकिस्तान में आगे बढ़ रही थी। महतपून योजना के तहट पूर्वी पाकिस्तान को अतरिक तापूर्ती पहुचाने वाले समुद्र और वायू दोनु साधनों को अवरुद कर पाकिसानी वलों को कमजोर करने की हर संभव कोशिश की कई। युद्ध में अग्रनी भूमिका निभाने वाले वाइस एड्मिरल मिहर कुमार रॉय ने कहा की इस सिद्ध को सबसे छूटी अवदी के यद्धू के रूप में याद किया जाता है जिसने दक्षन एशिया की भू राजनीती को तीन दिनों के भीदर ही बदल दिया था ततकालीन प्रधान मंत्री इंदरा गांधी द्वारा संसत में भारती सेना को युद्ध की स्विकृती दी गई दूसरी ओर भारती थल सेना पूर्वी कमान से सुनिशित कर रही थी कि युद्ध लंबी समय तक ना चले इस बीच पाकिस्तानी सेना द्वारा पीछे हटने की किसी भी प्रयास को विफल कर दिया गया इस कमान की प्रमुक लेटनिन जनल जे अफ आर जाकव की शब्दों में आगामी हार के आशंका जताते वे पूर्वी पाकिस्तान के राजयपालनी राश्रपती याया खान से बाची शुरू करने के लिए कहा इस समय तक भारती सेना आशुगंच में मेगना नदी पर पहुँच गई भारती मिसाइल लौकाओं ने 9 दिसंबर को कराची हारबर में आख लगा दी इस हमले को वाइस आड्मिरल मिहर रॉय ने याद करते वे इसे एक बड़ा मनोव वैग्यानिक छटका बताया पूर्वी मोचे पर भारती बनो ने बेगना नदी को 36 गंटे के लंबे वाइसेना अभ्यान के बाद पार किया विपरीत परिसितियों में स्थानी आबादी और मुक्तिवाहिनी ने भारती सेनाओं की मदद की पाकिस्तान ने आइनिस विक्रांथ पर हमला करने के लिए अपनी अमेरिकी पंटुपी पेनिस गाजी का उप्योग करने की योजना बनाई उसकी ये योजना कैसे फेल हुई जानिये आइनिस विक्रांथ के वाइस आड्मिरल प्रिशांत से युद्ध के दसमें तिन यानी 12 दिसंबर को पाकिस्तानी सैनिकों ने पिभिन शेत्रों में आत्म समर्पन करना शुरू कर दिया तब तक धागा भारती सैनिकों से भरा हुआ था जो तांगेल और नरसिंग्दी से चले गए थे फिर ओल इंडिया रेडियों पर सीना प्रमुक जन्रल सैं माने कशा दुवारा एतिहासिक प्रसारनाया जिसमें जन्रल नियासी को हथियार डानने के लिए कहा गया उन्होंने जिनिवा कंविंशन के अनुसार उन्हें इलाज का आश्वासन दिया इधर पाकिसारी राश्वपती याया खान ने पूर्वी पाकिस्तान के गवर्नर को लड़ाई खत्म करने के लिए सभी कदम उठाने के लिए अधिकरत किया एक महतपून बैठक के बाद राजपाल ने स्तीफा दे दिया अन्तीम आत्म समरपण से दो दिन पहले जर्नल नियाजी अमेरिकी कॉंसल जर्नल के पास जर्नल मानेकशा को एक संदीश पेचने और अपने सैनिकों की सरक्षा की मांग करने के लिए गय थे जर्नल मानेकशा सेह मत हो गया और पाकिस्तानी सेना को अपने अगरिम सैनिकों को आत्म समरपण करने के लिए कहा इस खटना क्रम पर सुनिए जर्नल जैकब के विचार आत्म समरपण के साधन को धाकर स्कोर्स में 16 दिसंबर को शाम 4 बच के 31 मिनट पर हस्ताक्षर किया गया था जर्नल जैकब को मानेकशा का संदेश मिला और उन्होंने आत्म समरपण की आपचा रिखताओं की ववस्ता की जर्नल जगजी सिंग अरोरा जिन्होंने उस यादकार खटना के बारे में समरपण वारता की अपने दलबल समीत दो घंटे में धाका लैंड करने वाले थे और युद्ध विराम भी जल्द खत्म होने वाला था जैकब जब नियाजी की कमरे में घुसे तो वहां आत्म समरपण की दस्तावेज मेस पर रखे हुए थे शाम की साथे चार बजे जर्नल अरोडा हेलिकॉप्टर सिधा का हवाय अटे पर उतरे अरोडा और नियाजी एक मेस के सामने बैठे और दोनों ने आत्म समरपण की दस्तावेज पर हस्ताक्षर किये नियाजी ने अपने बिल्ले उतारे और अपना रिवालवर जर्नल अरोडा के हवाले कर दिया भारत ने पश्यमी मोर्शी पर सूला दिसंबर के सुबह एक तरफा युद्धि विराम की खोशना की युद्धि समाप्थ हो गया था और एक नए राश्रका जन्म हुआ बंगलादेश आसित्त में आ गया था 12 जन्वरी 1972 को शेक मुझीबुर रह्मान ने बंगलादेश के प्रधारमंत्री के रूप में शपत ली बानवता के लिए अपनी लड़ाई में भारती सेनाओं ने लाखो बंगलावाशियों के सपनों को पूरा किया युद्ध में पाकिस्तान ने अपनी आधी नौसेना और एक चौथाई वाईसेना गवादी कृतक गिराश्ट आज 3500 से अधिक भारती युद्धवीरों को याद कर रहा है जिन्होंने इस युद्ध में अपनी जान गवादी तद कालीन पूर्वी कमान प्रमोग जनरल जैकब ने बहादूर सैनिकों को एक कविता के जरिये शुद्धान जलियार पित की अब यह आप सुन रहे थे आकाश्पानी भूपाल से पर सुद्ध कारिक्रम 1971 सुर्णने विजय वर्ष ये कारिक्रम 1971 में पाकिस्तान पर भारत के एतिहासिक विजय की पचासमी वर्षकार्ट के उसर पर आधार इथा झाल